तो दोस्तों, आज अप्रैल की 1 तारीख है और आप सभी फ्रेंड जानते हैं कि महीने की शुरुआत में ही मैं कटिंग का वीडियो लेके आता हूं। तो मैं आज अप्रैल के महीने में कटिंग से ग्रो होने वाले 20 खूबसूरत प्लांट लेकर आया हूं, जिन्हें आप इस महीने में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये खूबसूरत पौधे आने वाले समय में आपके गार्डन को बहुत ही खूबसूरत बनाकर रखेंगे। तो आज की लिस्ट का पहला बहुत ही खूबसूरत प्लांट या कोलियस का है। कोलियस एक रंग बिरंगी पत्तियों वाला बहुत ही खूबसूरत और परमानेंट प्लांट है और इसकी पत्तियां आपको कई रंगों पर नर्सरी पर मिल जाएंगी। इसकी पत्तियां देखने में बहुत ही चमकीली और खूबसूरत इन दिनों हो जाती हैं, जो देखने में बहुत ही अच्छी लगती हैं। इस खूबसूरत प्लांट के बहुत सारे कलर आपको नर्सरी पर मिल जाएंगे और यह प्लांट नर्सरी पर लगभग 40-50 रुपए तक मिल जाता है। कोलियस प्लांट को खूबसूरत बनाने के लिए सबसे ज़रूरी काम है इस प्लांट की पिंचिंग करना। ऊपर की जो नई लीफ आ रही है उनको आप पिंच करके इस तरह से प्लांट से हटा दें, तभी यह अपने साइड से नई नई ग्रोथ करेगा और प्लांट आपका बहुत बुशी हो जाएगा। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट बुशी होने पर ही बहुत अच्छा दिखता है। यह देखिए, यह भी एक कोलियस की दूसरी वैरायटी है जिसकी पत्तियां बहुत ही खूबसूरत दिखती हैं। और सबसे ज़रूरी है, इस समय अगर आपके पास यह पुराना प्लांट है तो आप इसकी कटिंग को ग्रो कर लें। कटिंग इसकी आसानी से ग्रो हो जाती है। ये देखिए, ये कटिंग ग्रो किए लगभग 25 दिन हो गए हैं और सब में बहुत अच्छी तरह से लीफ आ रही है। और ये कटिंग मैंने अभी जल्दी ही ग्रो की थी, जिसमें अब लीफ आना शुरू हो गई है। अब गर्मी बढ़ रही है तो आप जिस भी प्लांट की कटिंग को ग्रो करें उसे आप शेड में रखें, डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें, तभी इन सब की कटिंग चलेगी। दूसरा खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट या गोरी चोरी का है, जिसे येलो टिकोमा कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह फ्लावरिंग प्लांट कटिंग से आसानी से तैयार हो जाता है। इस प्लांट की कटिंग इस समय आप ग्रो कर सकते हैं। कटिंग के लिए आप हार्ड ब्रांच को लें और कटिंग लगभग पेंसिल के साइज की लें और इस खूबसूरत प्लांट की कटिंग को आप सॉइल में ग्रो कर लें। कटिंग ग्रो होने में थोड़ा समय लगेगा। गोरी चोरी का प्लांट गर्मियों का बहुत ही खूबसूरत एक प्लांट है। आप देखिए, इसके फ्लावर गुच्छों में येलो कलर में बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। गोरी चोरी के प्लांट पे आपको फ्लावर हमेशा मिलेंगे। इसके पुराने फ्लावर गिरते रहते हैं और नए बड देखिए इस तरह से बनते रहते हैं। तो यह प्लांट हमेशा फूलों से भरा ही रहता है। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट गर्मियों में बहुत तेज़ी से तैयार होता है। तो इस समय आप इसकी कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग को ग्रो करने के लिए आप कटिंग को सॉइल में लगाने के बाद उसे पॉलीथीन से कवर करके रखें। आज की लिस्ट का तीसरा बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट यह बोगनविलिया का है। बोगनविलिया एक परमानेंट हार्डी प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग करने वाला एक प्लांट है। और इसकी ये खूबसूरत जो आप फ्लावर देख रहे हैं, इसको मैंने पहले भी वीडियो में बताया है।
ये इसके फ्लावर नहीं, ये मॉडिफाइड लीफ होती हैं जिन्हें ब्रैक्ट कहते हैं। और इस समय यह प्लांट इन रंगीन पत्तियों से भरा हुआ है। इस खूबसूरत प्लांट की आप कटिंग को इस समय आसानी से ग्रो कर सकते हैं। कटिंग तो इसकी इस समय आपको ग्रो हो जाएगी, लेकिन इस पर फ्लावरिंग आने में थोड़ा समय लगेगा।
बोगनविलिया की
कटिंग होने में 2-3 महीने लग जाते हैं। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप इस समय कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग को आप सैंड में ग्रो करें, सॉइल में इसकी कटिंग को ना ग्रो करें। ये देखिए, ये मैंने बोगनविलिया की एक कटिंग ग्रो की थी जिसमें अब ये लीफ आना शुरू हो गई है। तो बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट आप कटिंग से ग्रो कर लें। दो कटिंग मैंने बगल और ग्रो की है, लेकिन इस प्लांट पर अभी लीफ आना शुरू नहीं हुआ है। कटिंग के लिए आप मोटी ब्रांच को लें, बहुत पतली ब्रांच को ना लें। लिस्ट का चौथा बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट यहाँ कनेर का है। कनेर तो एक बहुत ही खूबसूरत, हार्डी और परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है और बिना किसी केयरिंग के आपके गार्डन में लगातार फूलों से भरा रहेगा। अब इसका फ्लावरिंग समय चल रहा है और बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट इस समय देखिए पूरे पॉट को आप अपने फ्लावर से भर लिया है और इस प्लांट की कटिंग को आप इस समय आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट की कटिंग वाटर और सॉइल दोनों में ग्रो हो जाती है। तो बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट की आप कटिंग को लेकर इस समय ग्रो कर लें। कटिंग के लिए आप ओल्ड ब्रांच को लें, नई ब्रांच को ना लें। कनेर की आपको नर्सरी पर दो वैरायटी, एक हाइब्रिड और एक देसी वैरायटी मिल जाएगी। हाइब्रिड वैरायटी के इसके बहुत सारे कलर आपको नर्सरी पर मिल जाएंगे। कटिंग से ग्रो होने वाली लिस्ट का पांचवा बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट या गुड़हल का है। गुड़हल हिबिस्कस एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है और इसकी आपको देसी और हाइब्रिड दो वैरायटी मिल जाएगी। देसी वैरायटी के फ्लावर आपको इसके रेड कलर के मिलेंगे और हाइब्रिड वैरायटी के इसके बहुत सारे कलर आपको नर्सरी पर मिल जाएंगे। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट अब इस समय देखिए कितनी सारी बड लेना शुरू कर दिया है। अब गर्मियों में इस प्लांट पर बहुत ही खूबसूरत फ्लावर आना शुरू हो जाएंगे। बहुत सारे बड अब प्लांट पर लग गए हैं और इस प्लांट को आप डायरेक्ट सनलाइट में रखें, प्लांट को टाइम टू टाइम फर्टिलाइजर देते रहें, तभी यह लगातार गार्डन में फ्लावरिंग करता रहेगा। इस प्लांट को आप इस समय कटिंग से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। कटिंग के लिए आप पेंसिल के आकार की ब्रांच को लेकर के सॉइल में ग्रो कर लें, बहुत ही आसानी से इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। ये देखिए, ये मैंने एक हिबिस्कस की कटिंग को ग्रो किया था, अब इसमें लीफ आना शुरू हो गई है और बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को मैंने एक छोटे से कप में ग्रो किया था और यह अब आसानी से चल पड़ी है। कटिंग से ग्रो होने वाली लिस्ट का छठा बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट स्नेक प्लांट है। स्नेक प्लांट एक बेस्ट इंडोर प्लांट है और यह प्लांट एयर को प्यूरिफाई करती है। इस प्लांट में इस साइड से देखिए नई नई ये ग्रोथ होती रहती है, जिससे पूरा पॉट स्नेक प्लांट से भर जाता है। इस प्लांट को आप इस नई ग्रोथ को डिवाइड करके कई प्लांट तैयार कर सकते हैं या फिर आप इसकी कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। स्नेक प्लांट कटिंग से भी आसानी से ग्रो हो जाता है। लेकिन मैं आपको दो स्नेक प्लांट दिखा रहा हूँ। एक ये स्नेक प्लांट देखिए जिसमें साइड से ये नई नई ग्रोथ हुई और पूरा पॉट इस प्लांट से भर गया है। स्नेक प्लांट के आप साइड में देखिए, ये आपको येलो कलर दिख रहा है।
ये येलो कलर जब हम कटिंग से ग्रो प्लांट करते हैं तो जो नई ग्रोथ कटिंग से होती है उस प्लांट में ये येलो ग्रोथ नहीं रहती है। साइड में येलो ग्रोथ नए प्लांट में देखिए इस तरह से कटिंग से ग्रो किया गया था उसमें नहीं है। आज की लिस्ट का सातवां बहुत ही खूबसूरत प्लांट या बेबी सनरोज का है। बेबी सनरोज बहुत ही खूबसूरत एक बेस्ट हैंगिंग बास्केट प्लांट है। ये गर्मियों का बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। बेबी सनरोज एक सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है और इस पर ये देखिए रेड कलर के छोटे छोटे फ्लावर भी आते हैं। इस प्लांट को सनलाइट और ड्राई वेदर बहुत पसंद है। जहाँ पर गर्मी ज़्यादा रहती है वहाँ पर यह प्लांट बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। अब इसका समय शुरू हो गया है, पूरे साल यह आपके पास बना रहेगा और बहुत ही अच्छी ग्रोथ करेगा। गर्मियों में इसमें फ्लावरिंग होती रहेगी। बेबी सनरोज को आप कटिंग से इस समय आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग सॉइल में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। ये मैंने कटिंग से ही ग्रो किया है। अब देखिए इसमें बहुत ही अच्छी तरह से ग्रोथ हो रही है। ये आप जो देख रहे हैं पॉट में लगा हुआ है, इसको भी मैंने कटिंग से ग्रो किया था। अब यह बहुत ही घना हो गया है और बेबी सनरोज में ग्रोथ भी बहुत तेज़ी से होती है। तो इस समय आप इसकी कटिंग को ग्रो करेंगे तो कुछ ही दिन में इसमें फ्लावरिंग भी होना शुरू हो जाएगी। कटिंग से ग्रो होने वाली लिस्ट का आठवां बहुत ही खूबसूरत प्लांट या डेविल बैकबोन का है। डेविल बैकबोन एक हार्डी और परमानेंट प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट होता है। नए गार्डनर के लिए तो यह एक बहुत ही बेस्ट प्लांट है। आप देखिए इसकी ये पुरानी लीफ थी, अब इसमें नई लीफ ये ऊपर ग्रोथ करना शुरू कर दी है। कुछ ही दिन में प्लांट पूरा लीफ से और नई नई ग्रोथ से भर जाएगा। डेविल बैकबोन को वार्म टेम्परेचर बहुत पसंद है, इसीलिए इसकी ग्रोथ गर्मियों में बहुत तेज़ी से हो जाती है। सर्दी में इसकी लीफ गिर जाती है या फिर बहुत ही डल दिखने लगती है, लेकिन गर्मी आते ही देखिए इसकी लीफ नई नई ग्रोथ करना शुरू कर दी है। इस प्लांट को आप कटिंग से इस समय आसानी से ग्रो कर सकते हैं। मैंने इस प्लांट की अभी कुछ ही दिन पहले कटिंग से ग्रोथ किया था। ये आप देखिए नई ग्रोथ जो हुई है इसको मैंने यही नीचे से कट करके एक कटिंग को ग्रो किया है। ये देखिए यही वो कटिंग है जिसे मैंने ग्रो किया था। अब इसमें नई ग्रोथ नई लीफ आना शुरू हो गई है। तो बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को आप इस समय कटिंग से आसानी से ग्रो कर लें। यह प्लांट गर्मियों में भले ही अपनी ग्रोथ करता है, लेकिन इसे इनडायरेक्ट सनलाइट में रखें। डायरेक्ट सनलाइट में यह प्लांट अच्छी ग्रोथ नहीं करता है। नौवां बहुत ही खूबसूरत प्लांट यह पर्पल हर्ट का है। पर्पल हर्ट एक बेस्ट हैंगिंग बास्केट प्लांट भी है और इसकी पत्तियां देखिए गार्डन में एक अलग ही लुक देती है। पर्पल कलर की बहुत ही खूबसूरत इसकी पत्तियां दिखती हैं और इस पर छोटे छोटे पिंक कलर के फ्लावर भी आते हैं। इस समय गर्मियों में यह प्लांट फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है और यह एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है जो आपके पास सालों साल बना रहेगा। इस प्लांट को आप ऐसी जगह रखें जहां पर इसे 3-4 घंटे की धूप मिल सके और इस खूबसूरत प्लांट पर वाटरिंग आप सॉइल को चेक कर कर दें। पर्पल हर्ट को आप कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी आप किसी भी ब्रांच को कट कर लें जिसमें एक दो नोड एरिया रहे, नोड एरिया वो होता है जहाँ से लीफ निकलती है, तो यह कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। मैंने इसकी कटिंग को पहले ग्रो किया है, अब उसमें नई ग्रोथ होना शुरू हो गई है। ये मैंने छोटी सी कटिंग सॉइल में दबा दी थी, अब देखिए इसमें नई लीफ आना शुरू हो गई है। पर्पल हार्ट की कटिंग में बहुत तेज़ी से ग्रोथ होती है। कुछ ही दिन में पूरा पॉट इस रंगीन पत्तियों से भर जाएगा और इस पर पिंक कलर के छोटे छोटे खूबसूरत फ्लावर भी आ जाएंगे। कटिंग से ग्रो होने वाली लिस्ट का 10वां बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट या सदाबहार का। सदाबहार एक बेस्ट गर्मियों का प्लांट है। अब गर्मियां शुरू होते ही इस पर बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होना शुरू हो जाएगी। सदाबहार की आपको दो वैरायटी, एक हाइब्रिड और एक देसी वैरायटी नर्सरी पर मिल जाएगी। हाइब्रिड वैरायटी के इसके आपको बहुत सारे कलर नर्सरी पर मिल जाएंगे। अब यह प्लांट नर्सरी पर 20-30 रुपये में आपको मिल जाएगा। बहुत ही इस खूबसूरत प्लांट को मैंने कटिंग से भी ग्रो किया है। देखिए साइड में मैंने ये इसकी कटिंग को दबा दिया था, अब इसमें लीफ आना शुरू हो गई है, तो बहुत ही आसानी से इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। मैंने इसकी जितनी भी कटिंग ग्रो की थी सब में नई नई लीफ आना शुरू हो गई है। सदाबहार को आप डायरेक्ट सनलाइट में रखें और इस पर वाटर चेक करके देते रहें। प्लांट पर पिंचिंग करने से प्लांट आपका बहुत ही घना हो जाएगा। ये देखिए इस प्लांट पर मैंने बहुत पिंचिंग की है और प्लांट कितना बुशी हो गया है। कुछ ही दिन में बहुत ही अच्छी तरह से इस प्लांट पर फ्लावरिंग होना शुरू हो जाएगी। 11वां खूबसूरत प्लांट या अजवाइन का प्लांट है। बहुत ही अच्छी महक खुशबू देने वाला यह प्लांट अजवाइन का है और यह पौधा एक मेडिसिनल प्लांट है। यह एक सेहत का पौधा है। पेट की बहुत सारी बीमारियों में इसकी लीफ का प्रयोग किया जाता है। यह पौधा बहुत ही घना होता है। इसकी पत्तियों में किचन में प्रयोग होने वाले अजवाइन जैसी महक होती है। इसे ब्राइट लाइट में रहना पसंद है। यह एक पौधा सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है जिसे आपको पानी कम देना है। अजवाइन प्लांट को आप कटिंग से आसानी से तैयार कर सकते हैं। आपको याद होगा ये मैंने कटिंग से ही ग्रो किया था, जिसका वीडियो मैंने पहले ही शेयर किया था। अब ये प्लांट थोड़ी सी पिंचिंग से बहुत ही घना हो गया है। बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को आप छोटी सी कटिंग के लेकर नीचे की लीफ को हटाकर सॉइल में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। लिस्ट का 12वां बहुत ही खूबसूरत प्लांट या यूफार्बिया मिली का है। यूफार्बिया मिली एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है और इस प्लांट को आप इस समय कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। मैंने इसकी कटिंग का कई वीडियो आपसे पहले भी शेयर किया है। इसकी कटिंग आप सावधानी से लें क्योंकि इस प्लांट पर छोटे छोटे कांटे पाए जाते हैं। कटिंग लेने के बाद आप देखेंगे कटिंग के पोर्शन से वाइट कलर का लिक्विड निकलेगा, तो आप इस कटिंग को तुरंत ना ग्रो करें, 1-2 दिन के लिए शेड में रख दें। जब वाइट कलर का लिक्विड जहां से निकल रहा है वो सूख जाए तब आप इसकी कटिंग को ग्रो कर लें। कटिंग को आप सॉइल में ना ग्रो करें, इसके लिए आप सैंड का प्रयोग करें तो इसकी कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। यूफार्बिया मिली को आप डायरेक्ट सनलाइट में रखें और इस पर वाटरिंग बहुत ही कम दें। कटिंग से ग्रो होने वाली लिस्ट का 13वां बहुत ही खूबसूरत पत्तियों वाला यह प्लांट मनी प्लांट का है। मनी प्लांट एक बेस्ट हैंगिंग बास्केट प्लांट भी है। बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट की पत्तियां इस समय नई ग्रोथ कर रही हैं और बहुत ही शाइनिंग कर रही हैं। इस प्लांट को आप इस समय कटिंग से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं।
इसकी कटिंग के लिए आप ऐसी ब्रांच को लें जिसमें इसमें एरियल रूट दिखे। एरियल रूट वाला यह प्लांट बहुत ही आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है। मनी प्लांट को आप इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखें और वाटर सॉइल को चेक करके दें। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट इस समय बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर रहा है। मनी प्लांट एक बेस्ट एयर प्यूरीफायर प्लांट भी है, इसीलिए लोग इसे इंडोर भी रखते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट हैंगिंग बास्केट में बहुत ही खूबसूरत दिखता है। ये देखिए, ये मैंने हैंगिंग बास्केट में प्लांट को ग्रो किया हुआ है और बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट में आप देखिए नीचे की तरफ लटकती हुई ब्रांच बहुत ही खूबसूरत दिखती है। कटिंग से ग्रो होने वाले लिस्ट का 14वां बहुत ही खूबसूरत प्लांट या मनी प्लांट की ही तरह एंजॉय पोथास का है। एंजॉय पोथास भी एक बेस्ट हैंगिंग बास्केट प्लांट है और इस समय इस प्लांट में गर्मियों में नई ग्रोथ होना शुरू हो जाती है। दो कलर में इसकी पत्तियां देखिए बहुत ही खूबसूरत दिखती हैं, वाइट और ग्रीन कलर में बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला यह एक बेस्ट हैंगिंग बास्केट प्लांट है। इस प्लांट को आप इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखें और वाटरिंग आप सॉइल को चेक करके दें। बहुत ही स्लो ग्रोथ इस प्लांट पर होती है, लेकिन इसकी कटिंग भी आसानी से ग्रो हो जाती है। मनी प्लांट की तरह ही इस प्लांट में एरियल रूट पाई जाती है, जिसे आप कट करके सॉइल में दबा दें तो यह प्लांट आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है। ये देखिए, ये मेरा हैंगिंग बास्केट में लगा हुआ एंजॉय पोथास है। यह हैंगिंग बास्केट पहले पूरा पॉट से भरा हुआ था, मैंने इसको अभी जल्दी ही रिपोर्ट किया है और इसकी ओल्ड लीफ को कट कर दिया है। अब इसमें नई ग्रोथ होना शुरू हो गई है। 15वां खूबसूरत प्लांट यह जेट प्लांट का है। प्लांट एक सकुलेंट वैरायटी का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। इसे आप कई तरह से ग्रो कर सकते हैं। हैंगिंग बास्केट में इसे आसानी से ग्रो कर सकते हैं, या फिर इसे आप टोपियारी बना सकते हैं, या इसे आप किसी भी बॉन्साई का लुक दे सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट इस समय कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। अब ये सब जितने भी प्लांट देख रहे हैं सबको मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। तो बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं और किसी भी शेप में इसको बहुत ही अच्छी तरह से तैयार कर सकते हैं। जेट प्लांट को आप इंडोर भी रख सकते हैं और इसे डायरेक्ट सनलाइट में भी रख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट अगर आप इंडोर रख रहे हैं तो इसे हफ्ते में 1-2 बार बस सनलाइट दिखाएं, तभी आपके पास परमानेंट बना रहेगा। प्लांट पर वाटर आप चेक करके दें, क्योंकि यह सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है तो इसकी पत्तियों में पानी स्टोर रहता है। ओवर वाटरिंग प्लांट पर ना करें। और ये मैंने इसके बगल एक कटिंग छोटी सी दबा दी थी, देखिए इसमें अब ये रूट डेवलप हो गई है। तो बहुत ही आसानी से यह प्लांट कटिंग से ग्रो हो जाता है। रूट इसमें बहुत ही अच्छी तरह से आई है। आप इस समय इस खूबसूरत प्लांट को कटिंग से आसानी से ग्रो कर लें। कटिंग से ग्रो होने वाले लिस्ट का 16वां बहुत ही खूबसूरत प्लांट यह टैंगल हर्ट का है। टैंगल हर्ट एक बेस्ट हैंगिंग बास्केट प्लांट है और इसकी पत्तियां देखिए आप हर्ट शेप की बहुत ही खूबसूरत दिखती हैं। इस प्लांट को मैंने अभी कटिंग से जल्दी ही ग्रो किया था और बहुत ही आसानी से यह प्लांट कटिंग से तैयार भी हो जाता है। टैंगल हर्ट की ब्रांच बहुत ही सॉफ्ट होती है। इसकी आप छोटी सी ब्रांच को लेकर के बस सॉइल में दबा दें। इस प्लांट को आप इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखें और प्लांट पर वाटरिंग बहुत ही कम दें, क्योंकि यह एक सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है और इसकी पत्तियों में पानी स्टोर रहता है। तो इस खूबसूरत प्लांट पर आप ओवर वाटरिंग ना करें। ये मैंने जल्दी ही अभी इसकी कटिंग को ग्रो किया है। अब इसमें नई लीफ आना शुरू हो गई है, तो आप इस समय इसकी कटिंग को आसानी से ग्रो कर सकते हैं।
कटिंग से ग्रो होने वाली लिस्ट का 17वां बहुत ही खूबसूरत एक बेस्ट हैंगिंग बास्केट प्लांट या टर्टल वाइन का है।
टर्टल वाइन एक बहुत ही खूबसूरत हैंगिंग बास्केट प्लांट है। देखिए इसकी पत्तियां नीचे की लटकती हुई बहुत ही खूबसूरत दिखती हैं। इस प्लांट को आप इस समय कटिंग से आसानी से तैयार कर सकते हैं। इस प्लांट की ब्रांच भी बहुत सॉफ्ट होती है। इसकी आप छोटी सी ब्रांच को लेकर के बस सॉइल में दबा दें तो यह कटिंग से आसानी से तैयार हो जाएगा। इस प्लांट को आप इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखें और प्लांट पर ओवर वाटरिंग ना करें, तब यह परमानेंट आपके गार्डन में बना रहेगा। टर्टल वाइन प्लांट की आपको बहुत ज़्यादा केयरिंग भी नहीं करनी है। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट बिना केयरिंग के गार्डन में परमानेंट बना रहता है। 18वां बहुत ही खूबसूरत प्लांट यह स्पाइडर प्लांट का है। स्पाइडर प्लांट एक बेस्ट हैंगिंग बास्केट प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट की पत्तियां होती हैं। आप देखिए बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट की पत्तियां दिखती हैं। स्पाइडर प्लांट एक बेस्ट एयर प्यूरीफायर प्लांट है। यह हवा से हानिकारक गैसों को एब्जॉर्ब करता है। स्पाइडर प्लांट में आप देखेंगे इसके बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। साइड से इसकी नई नई ग्रोथ बेबी प्लांट में होती रहती है, जिन्हें आप डिवाइड करके नए प्लांट तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, ये इसके छोटे छोटे बेबी प्लांट हैं और इन्हें रनर कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये बेबी प्लांट, आप इन्हें कट करके सॉइल में दबा दें और कुछ ही दिन में यह बहुत ही अच्छी तरह से ग्रोथ करना शुरू कर देगा।
लिस्ट का 19वां बहुत ही खूबसूरत प्लांट यह पोर्टुलाका का है,
जिसे मास रोज भी कहते हैं या फिर इसे 9 o'clock plant कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट पर फ्लावर आते हैं। इस समय देखिए यह प्लांट बड पे आ गया है और इस पे छोटे छोटे 2-4 फ्लावर भी आना शुरू हो गए हैं। इसकी आपको नर्सरी पर 2 वैरायटी, एक हाइब्रिड और देसी वैरायटी मिल जाएगी। इस प्लांट को आप इस समय कटिंग से आसानी से तैयार कर सकते हैं। इसकी आप छोटी सी ब्रांच को लेकर के नीचे की लीफ को हटा के बस सॉइल में बस दबा दें। कुछ ही दिन में इसकी कटिंग बहुत ही जल्दी ग्रोथ हो जाती है और बहुत ही अच्छी तरह से कुछ ही समय में फ्लावरिंग करने लगती है। ये देखिए, मैंने पिछले वीडियो में आपसे शेयर किया था, मैंने इसकी कटिंग को ग्रो किया था। अब देखिए प्लांट में कितनी अच्छी तरह से ग्रोथ हो रही है। तो बहुत ही जल्दी यह प्लांट अब फ्लावरिंग करना शुरू कर देगा। आज की लिस्ट का अंतिम और 20वां बहुत ही खूबसूरत प्लांट यह नाग चंपा का है। नाग चंपा पर वाइट कलर के बहुत ही खूबसूरत फ्लावर आते हैं और इसकी पत्तियां बहुत ही खूबसूरत होती हैं, जो नाग के फन के शेप की दिखती हैं। बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को आप डायरेक्ट सनलाइट में रखें और वाटरिंग सॉइल पर बहुत ही कम करें। बिना केयरिंग के या परमानेंट प्लांट आपके गार्डन में लगातार फ्लावरिंग देता रहेगा। इस प्लांट को आप कटिंग से आसानी से तैयार कर सकते हैं। इसकी आप ब्रांच को जब कट करें तो उसमें से वाइट कलर का लिक्विड निकलता है, तो इसको आप 1-2 दिन के लिए शेड में रख दें। उसके बाद जब नीचे का पोर्शन सूख जाए तभी आप इसकी कटिंग को ग्रो करें।
ये देखिए, ये कटिंग से ग्रो किया गया था, अब इसमें ये नई लीफ आना शुरू हो गई है। बहुत ही अच्छी तरह से इसकी कटिंग सॉइल में ग्रो हो जाती है, तो इस समय आप इसको कटिंग से आसानी से ग्रो कर लें। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए पौधे के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।